नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मोबाइल नंबर को bank account के साथ जोड़ने के लिए application kaise likha jata है, यानी प्रार्थना पत्र kaise likha jata है। दोस्तों कुछ लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हमें application के बारे में बताइए कि bank account के साथ आधार कार्ड को या मोबाइल नंबर को जोड़ने के लिए application कैसे लिखेंगे। तो दोस्तों पहला वीडियो मैं बना चुका हूँ जिसमें बताया हूँ कि आधार कार्ड को bank account के साथ जोड़ने के लिए प्रार्थना पत्र kaise likha jata है। और इस वीडियो में दोस्तों हम लोग जानेंगे कि मोबाइल नंबर को bank account से जोड़ने के लिए प्रार्थना पत्र kaise likha jata है। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए जानते हैं। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पे लिखेंगे सेवा में, उसके बाद लिखेंगे दोस्तों शाखा प्रबंधक पंजाब नेशनल बैंक रामपुर आगरा। दोस्तों देखिए यहाँ पे मैं पंजाब नेशनल बैंक के बारे में बता रहा हूँ। आपका जो भी बैंक का नाम होगा आप यहाँ पे अपने बैंक का नाम डाल दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप अपने गांव का नाम लिखिएगा और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखिएगा। जैसे मैं यहाँ पे लिखा हूँ शाखा प्रबंधक पंजाब नेशनल बैंक, तो आप अपने बैंक का नाम डालिएगा। उसके बाद यहाँ पे रामपुर लिखा हूँ तो रामपुर की जगह आप अपने गांव का नाम लिखिएगा और आगरा की जगह दोस्तों आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम डालिएगा। तो आपको लिखना है सेवा में शाखा प्रबंधक पंजाब नेशनल बैंक रामपुर आगरा। उसके बाद विषय दोस्तों लिखना है, आपको विषय के अंदर लिखना है मोबाइल नंबर को हमारे खाते से जोड़ने हेतु प्रार्थना पत्र, यानी कि हम लोग जो है अपने मोबाइल नंबर को जोड़ने के लिए application लिख रहे हैं। तो विषय के अंदर आपको लिखना है मोबाइल नंबर को हमारे खाते से जोड़ने हेतु प्रार्थना पत्र। अब उसके बाद दोस्तों नीचे आपको लिखना है महोदय, और महोदय लिखने के बाद लिखना है हम या मैं, मैं प्रार्थी Sunil Kumar son of son of Ramesh Kumar, ग्राम व पोस्ट रामपुर, जिला आगरा का निवासी हूँ, जो आपके बैंक का नियमित ग्राहक हूँ, जिसका अकाउंट नंबर इतना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना अकाउंट नंबर डाल देना है, जिसका अकाउंट नंबर इतना है। इस खाते में मेरा मोबाइल नंबर जोड़ने की कृपा करें, जिसका नंबर है। यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर लिख देना है, जिसका नंबर है। यहाँ पे लिखने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है प्रार्थी, और यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर कर देना है सुनील कुमार, यानी आपका जो भी नाम है। तो इस तरीके से आप जो है कि बहुत सिंपल तरीके से application लिख सकते हैं। application दोस्तों बहुत लंबा चौड़ा नहीं लिखा जाता है, application शॉर्ट लिखा जाता है और application लिखने का यही तरीका सही होता है। यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको समझा दूँ कि यहाँ पे यहाँ पे जो मैं अपना यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हूँ महोदय, उसके बाद लिखा हूँ हम या मैं, तो यहाँ पे आप हम भी डाल सकते हैं, मैं भी डाल सकते हैं। अच्छा यही रहेगा कि आप मैं लिखिए, मैं प्रार्थी, और यहाँ पे जो सुनील कुमार लिखा हूँ तो सुनील कुमार की जगह दोस्तों आप यहाँ पे अपना नाम लिखिएगा। उसके बाद सन आप, यहाँ पे आप अपने पिताजी का नाम लिखिएगा। उसके बाद यहाँ पे ग्राम पोस्ट, आप अपना ग्राम पोस्ट लिखिएगा जो भी आपका है। उसके बाद आपका जो जिला है वो लिखिएगा।
उसके बाद दोस्तों आपको जो है कि यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर जो भी है यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर डालना है। फिर यहाँ पे जो आप मोबाइल नंबर जुड़वाना चाहते हैं यहाँ पे आप अपना मोबाइल नंबर लिखिएगा जिसका नंबर है, और उसके बाद प्रार्थी लिख के यहाँ पे आप अपना सिग्नेचर कर दीजिएगा, ये आपका application रेडी हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों बहुत ही आसान तरीके से आप अपना application लिख सकते हैं और अपने मोबाइल नंबर को ऐड करा सकते हैं बिना किसी दिक्कत और परेशानी के। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे स्किप करते हैं और मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। Thank you दोस्तों।